दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने वाला हूं, लेकिन पहले प्रॉब्लम तो बता दूं। यहाँ पे आइए, मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे देखिए, एक फोल्डर में मैंने दो वीडियो रखे हैं। इस वीडियो में मेरा वीडियो का थंबनेल दिखाई दे रहा है, ये वीडियो प्रॉपर है, प्ले भी होता है, लेकिन इसमें वीडियो का थंबनेल नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि ये वीडियो Corrupted है। अगर मैं इसे प्ले करता हूँ तो ये प्ले भी नहीं आ रहा है, कुछ एरर आ रहा है, राइट। तो इस Corrupted Video को मुझे अगर रिपेयर करना है तो कैसे करना है, ये आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, ये सोल्यूशन बताने वाला हूँ। इसके लिए एक सॉफ्टवेयर होता है जिससे आप रिपेयर कर सकते हैं, जिसका नाम है wondershare repairit. और इस सॉफ्टवेयर से खाली वीडियो फाइल ही रिपेयर नहीं होती, इससे आप ऑडियो भी रिपेयर कर सकते हैं। Corrupted Audio file है आपके पास, उन्हें भी आप रिपेयर कर सकते हैं। Corrupted photos को आप रिपेयर कर सकते हैं, Corrupted डॉक्यूमेंट्स को भी आप रिपेयर कर सकते हैं। कैसे जानने में इंटरेस्ट हो तो वीडियो एंड तक देखिएगा। मैं सतीश, कंप्लीट Technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's begin. तो जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपको कहा कि भाई मेरे पास ये दो वीडियो, इसमें ये वीडियो तो प्रॉपर प्ले होता है, लेकिन ये वीडियो प्ले नहीं होता है, दिखाई दे रहा है आपको एरर आ रहा है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, डिस्क्रिप्शन में पहले आपको जाना है, वहाँ पे मैंने एक लिंक दी है, उस लिंक पे क्लिक करने के बाद आप इस वेबसाइट पे आओगे जहाँ पे wondershare का repairit software का लिंक आपको मिलेगा और ये ट्राई फॉर फ्री, ये फ्री में आप डाउनलोड कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। तो इस wondershare repairit software को डाउनलोड और इंस्टॉल करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का स्क्रीन आएगा जिसमें video repair, photo repair, file repair और ऑडियो रिपेयर, चार ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं। मैं सबसे पहले वीडियो रिपेयर दिखाना चाहूँगा। वीडियो रिपेयर यहाँ पे मैंने क्लिक किया है, उसके बाद यहाँ पे ऐड बटन पे मैं क्लिक करूँगा। स्टेप बाय स्टेप देखिए, ऐड बटन क्लिक करते ही मेरे पास डेस्कटॉप पे ये वीडियो पड़ा है, मैं उसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे इस फोल्डर में ये वीडियो है, मैंने इसे ओपन किया। तो यहाँ पे मैंने इस वीडियो को ऐड कर दिया है, आप देख सकते हैं ये वीडियो ऐड हो चुका है। अब मैं इसे स्टैंडर्ड मोड पे पहले रिपेयर करना चाहूँगा। मैं रिपेयर बटन पे क्लिक करूँगा। पहला जो रिपेयर होगा वो स्टैंडर्ड मोड रहेगा, मतलब ये पहले कोशिश करेगा कि भाई ये डायरेक्टली रिपेयर करे, लेकिन अगर रिपेयर नहीं हुआ तो हम एडवांस रिपेयर मोड यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे एडवांस रिपेयर मोड के तरफ जाने के लिए इशारा कर रहा है ये सॉफ्टवेयर, तो हम एडवांस रिपेयर मोड इस्तेमाल करेंगे। अब ये एडवांस रिपेयर मोड इस्तेमाल करने के लिए बेसिकली आपके पास एक सैम्पल वीडियो रहना चाहिए। ये जो वीडियो आपका Corrupted है, जिस कैमरे से शूट है बेसिकली उसी कैमरे से शूट किया हुआ दूसरा अगर वीडियो है आपके पास सैम्पल वीडियो, तो वो वीडियो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए add sample video to repair, यहाँ पे मैं फोल्डर पे क्लिक कर रहा हूँ और ये सैम्पल वीडियो मैंने इसलिए रखा है, यहाँ पे उसी कैमरे से शूट किया गया वीडियो है। मैं इसे ओपन कर रहा हूँ, फिर मैं इसे नेक्स्ट करूँगा। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे checking sample video, please wait patiently, और ये चेक हो चुका है रिपेयर। अब ये एडवांस रिपेयर मोड यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है। अब ये कुछ ही सेकंड्स के अंदर रिपेयर करना स्टार्ट कर रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ परसेंटेज हो चुका है और ये हंड्रेड परसेंटेज भी हो चुका है repair successfully. Okay, one video repair successfully. और आप यहाँ पे प्रीव्यू करके भी देख सकते हैं। इस वीडियो को प्रीव्यू करना है तो आप यहाँ पे प्रीव्यू कीजिए, प्रीव्यू करके इसे देख सकते हैं। सेव करने के लिए बेसिकली क्या होगा, ये देखिए ये वीडियो तो प्ले हो रहा है, लेकिन अगर आपको इसको सेव करना है जितने भी वीडियो आपने रिपेयर किए तो इनका लाइसेंस वर्जन आपको लेना पड़ेगा। और अगर आपको लगता है कि भाई ये ज़रूरी है, जैसे आपके कोई इंपॉर्टेंट Videos है, audio files है या फोटो है, उनको आपको रिपेयर करना है तो इनका लाइसेंस वर्जन आप ले सकते हैं, क्योंकि ये प्रीव्यू तो आप फ्री कर सकते हैं, आपको दिखाई दे रहा है रिपेयर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। उसके बाद आपको लगता है कि अरे हाँ ये रिपेयर कर रहा है हमारे वीडियो को, तो उसके बाद आप लाइसेंस परचेस करेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि यहाँ पे वो प्रीव्यू दिखाता है भाई फ्री में आपको दिखाता है कि भाई रिपेयर कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है वो। तो ये सॉफ्टवेयर एक यूजफुल है। पहले आप प्रीव्यू देख लो कि भाई आपका फाइल रिपेयर हो रहा है नहीं हो रहा है, उसके बाद अगर हो रहा है तो आप यहाँ पे wondershare repairit का लाइसेंस परचेस करके यहाँ पे इस वीडियो को सेव कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे फोटो रिपेयर करके भी आपको दिखाता हूँ। फोटो रिपेयर पे मैंने क्लिक किया, ऐड बटन पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पे मेरे पास मैंने एक Corrupted photo रखा है जो कि मैं ओपन करके भी दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे फोटोज़ फोल्डर में है, ये फोटो मैं अगर ओपन करता हूँ, यहाँ पे देखिए राइट क्लिक ओपन किया मैंने, तो ये it appears that we don't support the file format something कुछ ऐसा बता रहा है, लेकिन ये फाइल फॉर्मेट तो जेपीजी फिर भी ओपन नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे मैं ओपन करता हूँ इसे, अब देखते हैं इसे मैंने ओपन किया है, फाइल फॉर्मेट वगैरह मिसिंग दिखा रहा है यहाँ पे, और मैं इसे रिपेयर करता हूँ। इसमें मुझे एडवांस रिपेयर की शायद ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये फोटो यहाँ पे आसानी से रिपेयर हो जाएगा। ये देखिए हो गया, और इस इमेज को भी आप प्रीव्यू कर सकते हैं। तो ऐसे आपके Corrupted photos को आप पहले देख सकते हैं कि भाई रिपेयर हो रहे कि नहीं हो रहे, प्रीव्यू करके देख लो। अगर आप इसे सेव करने जाएंगे तो बेसिकली यहाँ पे आपको लाइसेंस परचेस करना पड़ेगा, राइट। और डिस्क्रिप्शन में मैंने सारी डिटेल्स दी है अगर आप इंटरेस्टेड हो इस सॉफ्टवेयर के बारे में। और दोस्तों साथ में मैं आपको बताऊं कि wondershare repairit का free online video repair tool भी अवेलेबल है जो कि आप फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑनलाइन video repair tool, और यहाँ पे ऐड बटन पे क्लिक करके आप फाइल सिलेक्ट करके फ्री में रिपेयर कर सकते हैं, ये बिल्कुल सेफ है। इसके साथ ऑनलाइन फोटो repair tool भी अवेलेबल है, यहाँ पे मैं क्लिक करके दिखा देता हूँ। ऑनलाइन फोटो repair tool भी है, ऑनलाइन file repair tool भी है। तो इनको इस्तेमाल करके ऑनलाइन फ्री में आप अपनी files को रिपेयर कर सकते हैं अगर आप सॉफ्टवेयर डाउनलोड नहीं करना चाहते हो। तो ये भी टूल चेक कीजिए, डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक हमने ऑलरेडी दी है, चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। तो मैंने एक इन्फॉर्मेशन आपको बताई कि भाई wondershare repairit ऐसा सॉफ्टवेयर है कि जो आपको फ्री में प्रीव्यू देता है आपकी files को। अगर आपको लगता है कि भाई ये सॉफ्टवेयर आपके काम का है तो आप इसका लाइसेंस वर्जन खरीद के ये files को आप सेव भी कर सकते हैं। तो audio रिपेयर कर सकते हैं, फाइल भी रिपेयर कर सकते हैं, सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। सो that's it, एक इन्फॉर्मेशन वाला वीडियो मुझे लगा आपके साथ शेयर करना चाहिए, मैंने शेयर किया। कैसे लगा आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, लाइक शेयर और कमेंट करना। और साथ ही में मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है तो डिस्क्रिप्शन में मेरी वेबसाइट की लिंक है जहाँ पे ढेर सारे कंप्यूटर कोर्सेज चलो आप सीख सकते हैं घर बैठे बैठे। और कंप्लीट Technology के अलावा हमारे जितने भी चैनल है उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय।